Hello everyone, BSc 6th semester botany paper first, जिसमें यूनिट फर्स्ट के अंतर्गत हम लोगों को cell biology पढ़ना है। तो आज हम लोग cell biology के मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQ क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। सबसे पहले हम क्वेश्चन को अच्छे से समझेंगे, उसके बाद उसको सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो फर्स्ट क्या दिया गया है, which one is a double membrane organelle. इसमें से डबल मेम्ब्रेन ऑर्गेनल कौन सा है? तो ऑप्शन दिया गया है ribosomes, mitochondria, endoplasmic reticulum, lysosomes. ठीक है, तो ऑर्गेनल्स में आप लोग समझ रहे होंगे कि ऑर्गेनल्स क्या होता है। एक सेल में देखेंगे तो सेल के अंदर आप लोगों को ढेर सारे ऑर्गेनल्स देखने को मिलेंगे। ठीक है, ये एक सेल हो गया। सेल के अंदर आप लोगों को क्या देखने को मिलेगा, न्यूक्लियस देखने को मिलता है, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम देखने को मिलता है, माइटोकॉन्ड्रिया देखने को मिलता है, राइबोसोम्स देखने को मिलते हैं, गोल्गी बॉडी देखने को मिलते हैं। तो ये सभी क्या होते हैं, सेल के ऑर्गेनल्स होते हैं। ठीक है, तो आपसे पूछा गया है डबल मेम्ब्रेन ऑर्गेनल, कि ऐसा ऑर्गेनल्स के बारे में बताइए जो कि क्या हो, डबल मेम्ब्रेन से घिरा हुआ हो। ठीक है, तो इसमें हम सबसे पहले इसको पढ़ लेते हैं। जो डबल मेम्ब्रेन ऑर्गेनल्स क्या क्या होते हैं, तो माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, क्लोरोप्लास्ट हो गया एंड न्यूक्लियस हो गए। ये ऑर्गेनल्स जो होते हैं ये डबल मेम्ब्रेन होते हैं। ठीक है, तो ऑप्शन में आप देखिए, ऑप्शन में आपको क्या दिया गया है, माइटोकॉन्ड्रिया। तो माइटोकॉन्ड्रिया इसका क्या होता है, सही आंसर होता है। ठीक है, अब सिंगल मेम्ब्रेन ऑर्गेनल्स के बारे में भी देख लीजिए। यहीं पर सिंगल मेम्ब्रेन ऑर्गेनल्स कौन कौन से होते हैं, तो वैक्यूल्स हो गए, लाइसोसोम्स हो गए, गोल्गी अपरेटस हो गए, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। ये क्या होते हैं, सिंगल मेम्ब्रेन ऑर्गेनल्स होते हैं। ठीक है, तो double membrane organelles and single membrane organelles, इसके बारे में अच्छे से देख लीजिए, क्योंकि कोई भी ऑप्शन में उठाकर आप लोग को दिया जा सकता है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन से हमारा a botanist who propose the cell theory was. एक बोटनिस्ट के बारे में बताना है जो कि सेल थ्योरी को प्रपोज किया था। ठीक है, तो सेल थ्योरी को दो वैज्ञानिक ने प्रपोज किया था, स्लाइडेन एंड स्वान, लेकिन पूछा है बॉटनिस्ट के बारे में। ठीक है, स्लाइडेन स्वान दोनों ने बताया है सेल थ्योरी को, लेकिन पूछा गया है बॉटनिस्ट इसमें से कौन है, तो जो स्लाइडेन है ये क्या है, जर्मन बॉटनिस्ट हैं, एंड जो स्वान है वो क्या है, ब्रिटिश जूलॉजिस्ट हैं। ठीक है, तो इसका सही आंसर यही से आप लोग देख ले सकते हैं कि जो जर्मन बॉटनिस्ट कौन है, तो स्लाइडेन है। तो इसका सही आंसर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, स्लाइडेन। अब सेल थ्योरी क्या होता है इसके बारे में भी देख लीजिए। जो सेल थ्योरी होता है इसमें इन्होंने बताया कि जितने भी प्लांट होते हैं या फिर जितने भी एनिमल्स होते हैं वे सभी के सभी सेल से मिलकर के बने हुए होते हैं। जो सेल होता है वो बेसिक यूनिट होता है लाइफ का। ठीक है, जिस प्रकार से आप घर होता है वो कैसे होता है, ईंटों से मिलकर के एक एक ईंट जो होते हैं आपस में जोड़े जाते हैं और घर को तैयार किया जाता है। उसी प्रकार से एक एक सेल आपस में जुड़ता है और प्लांट हो गया या एनिमल्स हो गया या कोई भी और जो ऑर्गेनिज्म होते हैं उनको क्या करता है, तैयार करते हैं। ठीक है, तो बेसिक यूनिट हमारे लाइफ का क्या होता है, वो सेल होता है। सेल से मिलकर ही कोई भी जो ऑर्गेनिज्म होता है वो बना हुआ होता है। इस सेल थ्योरी के अंतर्गत बताया गया। और सेल थ्योरी को आगे फिर किसने स्टडी किया था, तो विर्चो साहब ने आगे गए और इन्होंने क्या बताया, इन्होंने 1855 ईस्वी में बताया कि जो भी सेल हैं, ठीक है, जो पहले से उपस्थित सेल है उनके द्वारा ही जो नए सेल बनते हैं वे एराइज होते हैं। ठीक है, जो पहले से सेल यहाँ पे पड़े हुए यही सेल क्या होते हैं कि सेल डिवीजन इसमें होता है और सेल क्या होते हैं, नए सेल इनसे बनते हैं। तो ये किसने बताया, तो ये विर्चो ने बताया था। ठीक है, तो इसके बारे में देख लीजिएगा। आगे हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, इसमें बताया गया है lignin is not present in which part of the cell wall. Cell wall के किस पार्ट में लिग्निन प्रेजेंट नहीं होता है। तो हमने आप लोगों को इससे पिछले वीडियो में भी हमने आप लोगों को सेल वाल के लेयर के बारे में बताया था कि जो एक सेल वाल को देखेंगे तो सेल वाल में आप लोगों को बाहर सबसे पहले मिडल लेमिला देखने को मिलेगा, उसके बाद प्राइमरी सेल वाल, उसके बाद plasma membrane. ठीक है, इस प्रकार से देखने को मिलता है। तो जो मिडल लेमिला होता है ये क्या करता है कि ये एक सेल है, एक सेल को दूसरे सेल से जोड़ने का काम क्या करता है, ये मिडल लेमिला ही करता है। ठीक है, उसके अंदर देखेंगे तो आप लोग को प्राइमरी सेल वाल देखने को मिलेगा और ये जो होते हैं ये सभी प्लांट में आप लोगों को देखने को मिलेंगे। Middle lamella, primary cell wall and plasma membrane, ये सभी प्लांट में होता है सेल वाल में। लेकिन वही आप वुडी प्लांट में चले जाएं तो वहाँ पे middle lamella, primary cell wall और प्राइमरी के बाद आप लोगों को सेकेंडरी सेल वाल की भी लेयर देखने को मिलेगी, तब जाकर के plasma membrane की लेयर आती है। ठीक है, तो ये डिफरेंट होता है वुडी प्लांट में और जो एक नॉर्मल सभी प्लांट होते हैं उसमें। तो इसमें पूछा गया है लिग्निन किसमें प्रेजेंट नहीं होता है। ठीक है, तो अब सबसे पहले क्या हो, इसमें ऑप्शन में देख लीजिए, ऑप्शन में दिया गया है प्राइमरी सेल वाल में कि सेकेंडरी सेल वाल में कि मिडल लेमेला में कि सेल मेम्ब्रेन में। तो देखिए इसमें सबसे पहले आप देखेंगे, इसको पढ़ लीजिए primary cell wall and secondary cell wall के बारे में कि लिग्निन इन दोनों में से किस में प्रेजेंट है। तो इसमें आप देखेंगे तो इसमें आप लोग को देखने को मिलेगा सेकेंडरी सेल वाल में लिग्निन प्रेजेंट है। तो इसमें आप बोल सकते हैं कि इसमें जो प्राइमरी सेल वाल है इसमें लिग्निन प्रेजेंट नहीं है, तो इसका ऑप्शन नंबर ए क्या है, सही है। ठीक है, अब इन दोनों के बारे में पढ़ लीजिए कि प्राइमरी सेल वाल क्या होता है एंड सेकेंडरी सेल वाल क्या होता है। जो प्राइमरी सेल वाल होता है ये ग्रोविंग सेल्स में आप लोग को देखने को मिलेंगे। जो भी ऐसे प्लांट है जो कि अभी ग्रो कर रहा है उसमें सेल डिवीजन जिस सेल में हो रहा है उस सेल के सेल वाल में आप लोगों को जो होता है प्राइमरी सेल वाल देखने को मिलेगा। और सेकेंडरी सेल वाल जो होता है प्राइमरी सेल वाल सभी वैसे सभी सेल्स में ही देखने को मिलते हैं। ठीक है, सभी चाहे कोई भी प्लांट हो जाए सभी में आपको प्राइमरी सेल वाल देखने को मिलेगा ही। लेकिन जो सेकेंडरी सेल वाल होता है वो किस में देखने को मिलेगा, तो ये जो मैच्योर हो गए होते हैं, जो प्लांट मैच्योर हो गए होते हैं उसमें ग्रो नहीं होता है, उनका सेल अब ग्रो नहीं कर रहा होता, उसमें आप लोगों को सेकेंडरी सेल वाल की लेयर देखने को मिलेगी, ठीक है। एंड नेक्स्ट बताया गया कि जो प्राइमरी सेल वाल होता है यह कहाँ पे पाया जाता है, तो मिडल लेमिला के नीचे आप लोगों को देखने को मिलेगा। आप लोग को दिखाया था कि जो मिडल लेमिला होता है, मिडल लेमिला के जस्ट नीचे आप लोगों को क्या देखने को मिलेगा, प्राइमरी सेल वाल देखने को मिलेगा। यही आप सेकेंडरी सेल वाल में देखेंगे तो ये प्राइमरी सेल वाल के नीचे आप लोग को देखने को मिलेगा, ठीक है। तो वही इसमें बताया गया है। देखिए जो सेकेंडरी सेल वाल होता है ये प्राइमरी सेल वाल के नीचे आप लोग को देखने को मिलेगा। आगे अब प्राइमरी सेल वाल में देखिए तो प्राइमरी में बताया गया है present in all the plant cell, सभी प्लांट सेल में पाए जाते हैं जो कि हमने आप लोग को बताया। और जो सेकेंडरी सेल वाल्स होते हैं ये कुछ सर्टेन जो होते हैं कि कुछ स्पेशल टाइप के प्लांट जैसे वुडी प्लांट हो गए, इसमें ही आप लोग को देखने को मिलेंगे। एंड नेक्स्ट अब प्राइमरी सेल वाल में देखिए प्राइमरी सेल वाल कैसा होता है, इलास्टिक होता है, फ्लेक्सिबल नेचर का होता है। ये सेकेंडरी सेल वाल देखेंगे तो सेकेंडरी सेल वाल रिजिड होता है और नॉन फ्लेक्सिबल नेचर का होता है। अब ये प्राइमरी सेल वाल बने किससे होते हैं, तो प्राइमरी सेल वाल जो होते हैं सेलुलोज, हेमीसेलुलोज, पेक्टिन, लिपिड, इससे मिलकर के बने हुए होते हैं। यही सेकेंडरी सेल वाल में देखेंगे तो secondary cell wall cellulose, hemicellulose and lignin से मिलकर के बने हुए होते हैं, ठीक है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे क्वेश्चन नंबर फोर है, जिसमें बोला गया है cellulose is the building material of, cellulose किसका बिल्डिंग मटेरियल होता है, ठीक है। ऑप्शन दिया गया है प्राइमरी सेल वाल का, सेकेंडरी सेल वाल का, कि मिडल लेमेला का, कि सेल मेम्ब्रेन का, किसका बिल्डिंग मटेरियल होता है। तो cellulose is an important structure होता है component of primary cell wall का। तो ऑप्शन नंबर ए क्या है, सही है। किसका बिल्डिंग मटेरियल होता है, तो प्राइमरी सेल वाल का जो सेलुलोज होता है बिल्डिंग मटेरियल होता है। आगे अगला क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर फाइव, जिसमें बोला गया है the middle lamella of cell wall is composed of, जो मिडल लेमेला होता है सेल वाल का वो किससे बना हुआ होता है। ऑप्शन दिया गया है सेलुलोज, हेमीसेलुलोज, कैल्शियम की लिग्निन, ठीक है, कैल्शियम पेक्टेट या फिर लिग्निन किससे बना हुआ होता है जो मिडल लेमेला होता है। तो देखिए जो मिडल लेमेला होता है यहाँ पे लेमेला रहेगा, ठीक है, तो जो मिडल लेमेला होता है इस पेक्टिन रिच लेयर होता है, यहाँ पे पेक्टिन बहुत ही ज़्यादा मात्रा में पाई जाती है। और मिडल लेमेला के हमने बारे में आप लोग को बताया है कि मिडल लेमेला एक सेल को क्या करता है, अपने पास वाले उपस्थित सेल से क्या करता है, जोड़ने में हेल्प करता है। ये एक सेल हो गया, इस सेल को इसके पास वाले सेल में किस प्रकार से जुड़े रहते हैं, तो ये मिडल लेमेला की ही हेल्प से इस प्रकार से जुड़ते हैं, ठीक है। तो इसमें हेल्प करता है एडजेसेंट प्लांट सेल को क्या करता है, बाइंड करने में, जोड़ने में हेल्प करता है। और दिस पेक्टिन रिच लेयर, जो इसमें पेक्टिन रिच लेयर आप लोग को देखने को मिला है, ये पेक्टिन रिच लेयर किससे बना हुआ होता है, तो ये कैल्शियम एंड मैग्नीशियम पेक्टेट से मिलकर के बना हुआ होता है, ठीक है। तो इसमें ऑप्शन में क्या दिया गया है, मैग्नीशियम तो दिया नहीं गया है, ऑप्शन में दिया गया है कैल्शियम पेक्टेट, तो ऑप्शन नंबर जो सी है इसका क्या होता है, सही होता है, कैल्शियम पेक्टेट। मिडल लेमेला में जो होता है कि सेल वाल में क्या पाया जाता है, तो कैल्शियम पेक्टेट, इससे मिलकर के बना हुआ होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्स, इसमें बताया गया the ribosomes are present in all the cells. Ribosomes present होते हैं इन द सेल्स, किस सेल्स में प्रेजेंट होते हैं? ऑप्शन नंबर ए दिया गया है ऑन द इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, दूसरा दिया गया है इन द साइटोप्लाज्म में, कि इंडोप्लाज्मिक साइटोप्लाज्म दोनों में, कि इनमें से किसी में भी नहीं। ठीक है, तो किस में राइबोसोम्स पाए जाते हैं? आप लोग को पता होगा जो राइबोसोम्स होते हैं सेल के इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में भी देखेंगे, इस प्रकार से सेल देखेंगे तो सेल यहाँ बीच में न्यूक्लियस होता है, यहाँ पे आप लोग को देखने को मिलता है इस प्रकार से इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, और आप लोग को ये साइटोप्लाज्म देखने को मिलता है। तो साइटोप्लाज्म में भी आप लोग को इस प्रकार से राइबोसोम्स देखने को मिलेंगे। ठीक है, ऐसे राइबोसोम्स यहाँ पे भी देखने को मिलेगा। उसके बाद आप लोग इंडोप्लाज्मिक में भी पढ़ेंगे कि इंडोप्लाज्मिक जो होते हैं रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है और स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है। तो इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में भी आप लोगों को क्या होता है, इस प्रकार से ऐसे देखने को मिलते हैं। ठीक है, इस पे इस प्रकार से बाइंड रहते हैं। तो आप लोग इसमें ऑप्शन में क्या बता सकते हैं कि जो राइबोसोम्स होते हैं ये इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में भी पाए जाते हैं, उसके बाद साइटोप्लाज्म में भी पाए जाते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही होता है। तो इसकी में भी और पढ़ लीजिए, ribosomes found cytoplasm of the cells while they are found valine free in the cytoplasm में भी पाए जाते हैं प्रोकैरियोट्स के। They are also found bound to the endoplasmic reticulum and outer nuclear membrane in the eukaryotes, इसमें भी पाए जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवन, इसमें बोला गया है the positions of two centrioles in relation to each other each at right angles in. एक दूसरे के समकोण में दो सेंट्रियोल्स की स्थिति एक दूसरे के समकोण पर। ठीक है, तो इसमें जो होता है कि लोअर प्लांट्स में होते हैं कि हायर प्लांट्स में होते हैं कि एनिमल सेल्स में होते हैं कि ए एंड सी दोनों में होते हैं। ठीक है, तो इसका सही आंसर होता है क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर होता है डी, ए एंड सी दोनों में, लोअर प्लांट सेल्स में भी होते हैं, एनिमल सेल्स में भी होते हैं। सेंट्रियोल्स आप लोग देखे होंगे कि जो सेल डिवीजन जब होता है तो उसमें जो सेंट्रियोल्स होते हैं इस प्रकार से क्या होते हैं, एक दूसरे के क्या होते हैं समकोण पे आप लोगों को ऐसे देखने को मिलते हैं। ठीक है, एंड नेक्स्ट क्वेश्चन बताया गया है क्वेश्चन नंबर एट, इसमें पूछा गया है which one of the following do not play a role in intracellular movement. इसमें से इंट्रासेलुलर मूवमेंट में कौन जो होता है कि अपने रोल को प्ले नहीं करता है, मतलब कौन सा पार्टिसिपेट नहीं करता है। तो आप लोग पढ़े होंगे जो माइक्रोफिलामेंट होते हैं, माइक्रोट्यूब्यूल्स होते हैं, ये सभी क्या होते हैं कि उसमें पार्टिसिपेट करते हैं। इसका सही आंसर क्या होता है, ऑप्शन नंबर सी होता है इंटरमीडिएट फिलामेंट माइक्रोट्यूब्यूल्स। ये क्या होते हैं कि उसमें कोई भी अपना रोल पार्टिसिपेट नहीं करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हो गया क्वेश्चन नंबर नाइन, जिसमें पूछा गया है the size of chloroplast is about.
जो क्लोरोप्लास्ट की साइज होती है वह कितनी होती है? तो इसका सही आंसर है चार से लेकर के छः माइक्रोमीटर तक इसकी क्या होती है, साइज होती है। अब इसके स्ट्रक्चर्स को आप लोग देख लीजिए, क्लोरोप्लास्ट का स्ट्रक्चर कैसा होता है। तो इस प्रकार से उसका स्ट्रक्चर्स होता है, जिसमें आप लोग देखेंगे सबसे बाहर की तरफ आउटर मेम्ब्रेन देखने को मिलेगा, अंदर की तरफ इनर मेम्ब्रेन देखने को मिलेगा और इसके जो बीच का जो स्पेस होता है, इस स्पेस को क्या कहा जाता है, इंटरमेम्ब्रेनल स्पेस कहा जाता है। ठीक है, इस प्रकार से आप लोगों को सिक्के के नुमा संरचना देखने को मिलती है, जो कि एक के ऊपर एक रहती है। यदि एक सिक्के को आप उठा लें तो उसको कहेंगे थैलेकोइड, और यदि सभी को आप कहें, पूरे को अगर बताएं तो पूरे को कहा जाता है ग्रेनम। ठीक है, तो ये इस प्रकार से इसकी संरचना होती है। अब हम लोग देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये आप लोग को उसी की संरचना को अच्छे से दिखाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर टेन, जिसमें पूछा गया है phagocytosis, pinocytosis and autophagy are functions of, इसका फंक्शंस क्या होता है सभी का। ठीक है, तो इन सभी का फंक्शंस एज लाइक लाइसोसोम्स की तरह होता है, क्योंकि लाइसोसोम्स इसमें हेल्प करता है, इन्वॉल्व होता है। ठीक है, इसलिए लाइसोसोम्स के ही तरह ये फंक्शंस करते हैं। जैसे कि लाइसोसोम्स क्या होते हैं, तो लाइसोसोम्स के बारे में आप लोग जानते होंगे कि लाइसोसोम्स में क्या होते हैं कि डाइजेस्टिव एंजाइम्स भरे हुए होते हैं, और ये क्या होते हैं कि जब सेल्स देखते हैं कि सेल्स में कोई भी बैक्टीरिया अटैक कर दिया है या फिर सेल्स बिल्कुल डैमेज हो चुका है, उससे अगले सेल्स को खतरा ना हो जाए, तो ये क्या होते हैं कि खुद ही क्या करते हैं कि पूरे सेल्स को लाइसोसोम्स जो होता है वो फट जाता है और पूरे सेल्स को ही क्या करता है, इस सेल्स को ही पचा देता है। ठीक है, जिससे कि जो पास वाले सेल्स है वे बचे रहें। ठीक है, तो इसी तरीके से जो फेगोसाइटोसिस हो गए हैं या फिर पिनोसाइटोसिस हो गए, आउटोफेजी हो गए, वो भी बिल्कुल ऐसे ही काम करते हैं। वे क्या काम करते हैं कि देखिए ये जो फैगोसाइटोसिस हो गया और पिनोसाइटोसिस हो गया, ये क्या करते हैं कि इंडोसाइटोसिस का ही पार्ट होता है। ठीक है, इंडोसाइटोसिस को ही बांटा गया है, फेगोसाइटोसिस, पिनोसाइटोसिस और एक और इसका पार्ट होता है। ठीक है, तीन पार्ट में इसको बांटा गया है। तो देखिए इसमें क्या होता है कि मान लीजिए ये एक सेल है और सेल में क्या हो गया कि बाहर से कोई भी मटेरियल आ रहा है, तो ये सेल क्या होता है कि कुछ अपने को इस प्रकार से कर लेता है और ये जो मटेरियल बाहर से आ रहा है इसको अंदर ले लेता है एक्टिव ट्रांसपोर्ट की तरह। ठीक है, इसमें क्योंकि एटीपी इसमें यूज होता है इसलिए ये एक्टिव ट्रांसपोर्ट होता है, तो इसको अंदर ले लेता है, तो सेल के अंदर सबस्टांस जा रहा है, इसलिए ये क्या होता है कि इंडोसाइटोसिस का पार्ट होता है। और यदि सेल के बाहर जाता तो वही एक्सोसाइटोसिस का पार्ट हो जाता है, लेकिन इंडोसाइटोसिस में क्या होता है, सेल के अंदर जाता है। ठीक है, तो पदार्थ जो भी मटेरियल्स आ रहा है वो सेल के अंदर आ रहा है। अब फेगोसाइटोसिस में क्या होगा कि जो भी मटेरियल्स अंदर आ रहा है वो सॉलिड रहेगा। ठीक है, वो सॉलिड स्टेट में अंदर आएगा। वही पिनोसाइटोसिस में क्या होगा कि लिक्विड स्टेट में अंदर आएगा। यदि कोई भी मटेरियल सॉलिड स्टेट में सेल के अंदर आ रहा है तो वह फैगोसाइटोसिस प्रोसेस के द्वारा अंदर आएगा।
वही यदि लिक्विड स्टेट में अंदर आ रहा है तो वो पिनोसाइटोसिस प्रोसेस के द्वारा अंदर आएगा, ठीक है। और अंदर आकर के क्या होगा, उसका यूज करना है या नहीं करना है उस मटेरियल्स पे डिपेंड करता है। वही आउटोफेजी में क्या होता है, आउटोफेजी में क्या होता है कि मान लीजिए कोई भी हमारे सेल्स में क्या है, कैंसरस सेल्स हैं, ये सेल्स हैं जो कि क्या होता है बार बार डिवाइड करके कैंसरस सेल्स में परिवर्तित हो गई है, ठीक है, कैंसरस सेल्स बन गए हैं यहाँ पे। तो अब आप क्या किए हैं कि जैसे फास्ट किए हैं, ठीक है, भूखे हैं, तो वो सेल्स क्या करती हैं कि इन सेल्स को खाने का काम करने लगती हैं। जितने भी हमारे बॉडी में जो होते हैं कि ऐसे सेल्स या फिर ऐसी कोई भी बैक्टीरिया या कुछ भी होते हैं जो कि हमारे बॉडी के लिए हानिकारक होते हैं, उसको क्या करती हैं कि ये खुद ही अपने आप को ही ये क्या करते हैं, इस प्रकार से सबको खा कर ख़त्म करने का काम करने लगती है। तो एक प्रकार से बॉडी को रिसाइकल करने का काम करती हैं, ठीक है। तो ये क्या होते हैं कि हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं ये सभी, ये सभी लाइसोसोम की तरह ही वर्क करते हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर बी जो होता है ये सही होता है लाइसोसोम्स, क्योंकि ये सभी हमारे बॉडी को प्रोटेक्ट करने में ही हेल्प करते हैं, ठीक है। तो इसके बारे में थोड़ा पढ़ लेते हैं। देखिए जो इंडोसाइटोसिस होता है एक ऐसा प्रोसेस होता है कैप्चरिंग द सबस्टांस पार्टिकल, जो कि सबस्टांस पार्टिकल को कैप्चर करता है from outside the cell by engulfing, ठीक है, और उसको क्या करता है कि इनगाल्फ कर जाता है द सेल मेम्ब्रेन के द्वारा। सेल मेम्ब्रेन उसको क्या करता है, इनगाल्फ कर लेता है, जो कि हमने आप लोग को बताया कि सेल मेम्ब्रेन इस प्रकार से अपने आप को करता है और उसके अंदर मटेरियल्स को लेकर के साइटोप्लाज्म में इस प्रकार से चला जाता है, ठीक है। उसके बाद बताया है the membrane fold over substance and become completely enclose the membrane. At this point membrane bound sac vesicles, इसको जो वेसिकल्स इस प्रकार से बने हुए होते हैं इसके अंदर मटेरियल सब रहेंगे और ये जो होता है सेल के अंदर चला जाता है तो उसको वेसिकल कर सकते हैं, पिंचेस कर सकते हैं, इस प्रकार से उसको नाम दिया गया है, ठीक है। अब ये साइटोप्लाज्म में चला जाएगा। एंड आगे इसके बारे में बताया गया है देयर आर थ्री टाइप्स के होते हैं जो इंडोसाइटोसिस होते हैं, वे तीन प्रकार के हो सकते हैं, phagocytosis, pinocytosis and receptor mediated endocytosis, ठीक है। ये तीन प्रकार से होते हैं। और process by which cell break down and destroy old damage abnormal protein and other substance cytoplasm. ये आप लोगों को आउटोफेज के बारे में बताया गया है कि इसमें क्या होते हैं कि कोई भी जो होते हैं कि सबस्टांस जो होते हैं उसको ब्रेक डाउन कर देना, उसको डैमेज कर देना, जो कि हमारे शरीर के लिए क्या है, एबनॉर्मल है, ठीक है, जो कि हमारे शरीर के लिए हानिकारक है, उन सभी चीज़ों को ख़त्म करके रिसाइकल की तरह काम करना ही हमारे क्या कहलाता है, ये आउटोफेजी कहलाते हैं, ठीक है। और आगे देखिए लाइसोसोम्स के बारे में बताया गया कि जो लाइसोसोम्स होते हैं इसके अंदर डाइजेस्टिव एंजाइम्स पाए जाते हैं, जो कि क्या करते हैं कि पूरे सेल को ही पचा देते हैं। ये क्या करते हैं कि यदि आपके सेल के अंदर बैक्टीरिया या फिर वायरस आ गए हैं तो उसको क्या कर देते हैं कि डिस्ट्रॉय कर देते हैं, पूरे सेल को ख़त्म कर देते हैं, जिससे कि जो पास वाले सेल हो वो क्या हो सके, उससे इन्फेक्टेड ना हो सके, ठीक है। तो यदि आप लोग को ये वीडियो समझ में आया होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और जिस भी टॉपिक्स पे आप लोग को वीडियो चाहिए आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा।